वेलकम डियर स्टूडेंट इन इस फीडियो लेक्चर वी डिसकास ब्लैंक ग्लोसेज, हैबिट्स, एंड हैबिटेट दी ब्लैंक ग्लोसेज अनिमल्स आर कॉमनली नौन एज एक्रोन और टंग वोम ठीक जो ब्लैंक ग्लोसेज हैं उनको एक्रोन और टंग वोम के नाम से जामते हैं और आपका जो ब्लैंक ग्लोसेज वर्ड है वो दो वर्ड से मिलकर बना है ब्लैंक ग्लोसेज जिसमें ब्लैंक ग्लोसेज का मतलब होता है एक्रोन एंड ग्लोसेज का मतलब होता है टंग और आपका जो blank glosses animals है यह belong करते है phylum hemicode से इसके पास जो characteristic होते है blank glosses के पास half invertibrate के characteristic होते है और half होते है इसके अंदर vertebrate के characteristic होते है तो यह माना जाता है कि जो blank glosses है ठीक है यह हमारा evolutionary link है between invertibrates and vertebrates के अंदर ठीक है और आपका जो blank glosses है यह आपका deuterostorm organism से means deuterostorm का उनलब होता है कि blastopore से first case के formation सो NS के formation सो ऐसे animals को हम जा कहते है deuterostorm organism तो आपका जो blanklossy जए वो कैसे हमारा deuterostorm organism से अब इसके classification के बारे हम पढ़ेंगे तो आपका जो blanklossy जए वो belong करता है phylum hemico data से इसकी जो class है वो अमारी anterior new stuff और family है इसकी पटायो और जो genus है इसका वो हमारा ब्लेंग ब्लोस है अब हम इसके habitat की बात करते है habitat का मलब होता है कि कोई भी organism कहाँ पर survive करता है leave करता है वो उस organisms का habitat करता है तो blanklossy leave करता है marine water के अंदर तो इसकी जो habitat है वो कैसे हमारी marine habitat है और जो आपका blanklossy यह innovate करता है जितने भी sea present है पूरे world के अंदर सभी के अंदर blanklossy species present है ठीक है but mostly it inhibates in the intertidal zones ठीक है जो intertidal zones होता है यह से हमारा sea है sea के अंदर जो लहरे चलती है अपर जो regions होता है तो इनके beach वाला जो regions होता है intertidal जो region होता है वहाँ पर क्या करते है survive अब हम बात करते है habitats की blanklossy कैसा animals है कहाँ पर survive करता है ठीक है और कौन सा reproduction सो करता है sex कैसा present होता है fertilization कैसा होता है level stage present होती है तो first हम discuss करते bureau ठीक है तो हमारा blanklossy है वह burrowing animals है means जो blanklossy जा है वह लायो करता है bureau के अंदर and tubulous animals है क्योंकि इसकी जो structure है वो tube like structure present होती है इसलिए जो मारा blanklossy जो उसकों कहते है burrowing or tubulous animals ठीक है then the bureau of blanklossy is u-shaped and two opening 10 cm and 20 cm अपाथ ठीक है इसकी जो shape होती है वीवरों की वो कैसी होती है u-shaped होती है और इसकी दो दोन्नों opening होती है anterior opening and posterior opening दोन्नों क्या होती है apart होती है एक दूसरे से 10 से 20 cm क्या होती है दूर present होती है ठीक है anterior end funnel like and posterior end is round ठीक है इसका जो anterior end होती है उसकी जो opening होती है वो funnel like होती है और इसका जो posterior end है उसकी जो opening है वो कैसे हमारी rounded opening है जो anterior canal part of bureau maybe branch इसका जो anterior part है maybe branch के अंदर present हो सकता है branch भी present हो सकती anterior end पर और जो branch है इसको क्या कहेंगे accessory branch of anterior bureau तींगा bureau open at the both end जो हमारा bureau है You ılgoo यह ओपन होता है इस स्पायरल कोई अड़ी ओवपनिंग पर फीसे में, इसके पॉश्टियर उपंनिंग में, फीसे के जो स्पायरल कोईल से वह बन कार्ज करता है हैंग होता है पोश्टियर पार्ट पे और रेज करता है इंदर डिपोजित स्टार्ट अगर बिपोजिट होना स्टार्ट जाएगा तो बियोड की जो ओपनिंग थी वह क्या होजाएगी जिसके कारण blank losses go aspirations में उसकी survival में क्या होगी डिफिगल्टी पर दूस होगी तीक है इस वजए से जो इसका जो एनस है वह हमेशा कहां पर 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 यह जो डाइग्राम है वह ब्लेंग का टाइग्राम है़ाइओ इसकी से कैसे हमारी यू सेब्र डरीग सबसक्राइड सेब्सक्राइट होता है तो इसका जो एंटियर एंड उता है उसके इंदर साफ कोEND ओपनिंग होता है टिका फञाल के भूआ है ऐसेशरी एंट्रियर वो करें एंडर फोर ग्लातर ब्लेंग लोस यह वीरो के अंदर पर जैंस अ क्ला पार्त और इसका और है करा की नहां है है штका है यह ज्ञिस्ण मैंट और यह में है अस जो परता उन दूंट ब्योरो नाव सेकिंड हैविटेट इसकी है कि प्रोटेक्शन ओफ दी ब्योरो जो ब्लैंग लोसिज है अपने ब्योरो की प्रोटेक्शन कैसे करता है तिक दी वाल ओफ दी टूप आर लाइंड विद म्यूकस सिक्रेटिट बाइदी म्यूकस ग्लैंड ओफ दी एनिमर्स जो उसके जो वाल होती है बोड़ी स्कीन की जो आउटर वाल होती है उसके अंदर के आपते बहुत सारी म्यूकस ग्लैंड परजैन्ट होती है और यह जो म्यूकस ग्लैंडर रिलेज करती है म्यूकस को रिलीज करती है और यह म्यूकस क्या करता है एक लेयर की फॉर्मेशन करता है इसकी वाल के स्राउंडिंग में ठीक है और यह जो म्यूकस है रिलीज करता है प्रिकुलर ओडर डिजेंबल डैट ओफ आइडो फॉर्म की स्मेल से और यह जो स्मेल है प्रिवेंट करत कोई भी प्रीडेटर को इनके ब्योरो में एंटर करने से तरी करते हैं अपने ब्योरो को नाओ मुव्मेंट इन दी ब्योरो के अंदर मूव्मेंट कैसे करते हैं तो एनिमल्स मूव इंसाइड दी ब्योरो वैंदी टाइड स्टार्ट रिट्रीटिंग जैसे ही समुंदर के अंदर लहरे चलना स्टार्ट होती है तो हमारा जो एनिमल से ब्लेंग लोसी है वो काप एंटर करना स्टार्ट करता है अपने ब्योरो के अंदर एंटर करन वहमेशा प्रोजेक्ट करता है ऑपने ब्लेंग लोसिज आनिमल वह फूड करता है कैसे फीड करता है क्या फीड करता है तो जो ब्लेंग लोसीज त्याहिए वह इड करता है चाहिए और उस्थ सेंड और मट के अंदर क्या पर यह यह करभाता है उस्छ गोंसेन को डाइटम्स प्रोटोजों सुमूल माइक्रोमिजैम सैंडुधॉत इनको डाईजेस्ट करके आपके अनलची को नाओ वी डिस्कास नाओ एन्वार्मेंट से कोई भी स्ट्यूम्लस मिल रहा है तो उसको क्या करता है बहुत ही सेंसिटीव होता है उसके अब बात करते हैं कि बिलैंक के अबर Crime डिकना पसा के संसराव ऐसा क्र постро होता पर ówिमेट के वो बलांजाइशन के बात आप्सटैनल का मतलब होता है कि जो यह은गर दर हो रहा है वह बोड़िक ननके आउटसाईड और इंका जो डवलमेंट होती है वो इंडारेक्ट डवलमेंट होती है मिंस लार्वल स्टेज परजेंट होती है और जो लार्वल फॉर्म है उसको क्या कहा रहे है तोनेरिया लार्वा ठीक है और इनका जो लार्वा होता है ब्लैंग लोसीज का वो कैसा होता है हमारा फ्री स्वीमिंग लारवा होता है और प्लैंग टोनिक फ़र्म होता है और फ्लैंग टोन की जो लारवा हो नरिशमेंट प्रवाइड करता है due to eat of phytoplankton खेक्रफॉइट करके नुट्रेशन्स प्रवाइड करता है यह थे ब्लैंग लोसीज के अंदर उसकी characteristic and habitat thank you